चले गाईज आज फिर से चो आप वो आटोगेट की नई वीडियो लेकर आ गया है और इसमें अपन देखेंगे कि यहां पर चो आप वो 3D में अपन कोई पार्ट बना कर देखते हैं 3D आपजिक्ट तो किस तरह से बना सकते हैं इसके अंदर आए गाईज तो इसमें चो आप iwayuv. यहां पर यहां पर यह चो एक Isomatics Lockout किस तरह एक फिरण हैं what 3D में बना की कोशिष करते हैं और किस तरह से ठीवे बना सकते हैं चले देखते हैं सब से पाहले काम करते हैं इसमें इसका फोस्ट बेस बनाने की कोशिष करते हैं और यहां पर कितना 120 बाइड ait którą आप दिशचाय और इसे पना inspiration और यहाँ पर कैसे भी वना सकतें बहुत सरे त करिके मैं काम करता हूं यहां पूंथी शेखा ऐखा पर यहां फ़ने प्रद्सक्रा यहां पर मैंने पॉले यह लिया और राइन आंड वह 120 नीचे बापसे 15 और उधर अंदर जो आ है, वो यहां से और यहां तक अब लिखते हैं, तो यह है, वो टॉटल 120 है तो यह 60, तो यह बचा टॉटल 60 और यह हाफ इधर और हाफ इधर है, it means यहां पर चौह है वो 30 and 30, ठीके तो यहां से यहां तक जो gap है वो 30 का है, तो यहां पर चौह है वो 30, ऊपर 5, यहां पर चौह है वो 5, इधर बीच में 60, नीचे 5, इधर वापस है 30, और इसके अंदर यह चौह है वो अपना complete हो गया है, इस्को यहां पर है इसको यहां पर इस को हाईट उना है, अगर ऐसे दे सो जएका है मतलब है से हाईट लगी या वैसे बूलदा जाये रहे तो यह तरह की एक तरह से डफ है, तो यह पर चौह है वो इसके लिए extrude command आप use कर सकते हैं, extrude के लिए ext, या फिर यह अपने यहां से भी ले सकते हैं, यहां पर चाहेंगे, draw, draw के अंदर, modeling, modeling के तर चुआ है, वो इसके अंदर extrude, यह लिया, और कितना extrude करना है, जैसे 80, तो यहां पर चुआ है, वो 80 अपने कर दिया है, और यह base, यह वाला कुछ स्लेंटिकल कर लगे हुआ है, और इसमें चुआ हो यहां पर 4 halls, डाया 10, 10 डाया के चुआ हो, 4 halls और कितना distance पर, यह distance अपन फाइन कर लेते हैं, यहां पर चुआ हो 90 है, center से center distance, और total, 120, it means, बच्चा, 120-90, 30, 30 मतलब हाफ इदर, हाफ इदर, तो 15, and same, इधर चुआ हो आ, same 30 और, same half- ahप तो, यहां से 15, मतलब यह 15, इधर से 15 और आदर से 15 अंदर है, तो, यहां पर चो, आप वो एक काम को करते हैं, में, राइन द कर लोगें तो, पर उसके लिए, पहलें चो, आप वो Uses properly set होना बहुत ज़रूरी है, तो, UCs आप हो हो, यहां पर चो, आप टो Aufuse oder यहां पर आप यहांपर आप यहां आपड यूजे सकते हैं, Tools budgets Ü masculin, Use Yes! और और face uses and just click space पर, just accept, Press enter to accept और यहां पुच्छाहे जाए भो इस्के अन्थर, 1st kli dag जा फिए, इंदर जाए 15 और जाए पर 15 एपर ने लिया आख जाए जाए ऑर yeah यहां पर you स obec स्लेंटर बना सकता हूं, स्लेंटर, कमांड तो है तो CYL होता है, यह लिया और यहां पछो है, वो सेंटर और कितना रेडियस, इसका रेडियस तो अपना 5 है, अचलिए 10 डाय है, यहां तो सीधा डामेटर, रेडियस दे सकते हैं, 5 या फिर डामेटर चाहिए, तो D, और इसमें से इसको च्वाए, वो subtract, पर इसके चारों कॉर्नेट्स पे उपने को cut करना है, तो इसके लिए च्वाए, यहां पर इनकी copies, यहां तो मैं सीधा च्वाए, वो copy कर दूं, 90 पे, इस तरह से, और इधर च्वाए, वो 50 पे copy कर दें, या फिर एक काम और कर सकता है, मैं यह मैंने 2D वाला यूज किया, 3D वाला भी यूज कर सकते हैं, जैसा आप जिससे comfortable वह वो यूज कर सकते हैं, यह लिया and just delete source object, sorry, erase source object, तो yes या no, यहां पर दो options दिये होगा, मैं इसको जो आप वो no करता हूं, क्योंकि मुझे यह जो source objects हैं, वो भी चाहिए, तो यह पर no or by default no selected है, सीधा enter किया, तो उसने accept इसको कर लिया है, और अब इनमें से वो इसको मैं subtract कर देता हूं, उसके लिए SU, subtract, उसके लिए command वो SU होता है, यहां फिर आप यहां से वो modify मिताएंगे, एसके नच मोडिकर के टौ, शीदिद जो एचें। और यहां अब जो इसके लिएależ स्यक्रद्वो करarah कि, आप इसके लिए सुछ उछू क्रमाइ बूद के लिए जो सब्द्टर्वा हो uncours क्रमाश् यह देखिए, कट लग गए, तो नीचे आना जो बेस है, वो लगब लगब अपना complete हो चुका है, और अब उसके उपर का पार्ट में को बनाना है, तो उपर के पार्ट में जो आए, वो यह, तो इसमें जो आए, यहां पर इसकी बेस से इसका जो हाइट है, वो कितना 60 है, यह पर चुका एव मैंने इसको टूँगर संतिया और यहां से जो है, वो लाहिव है, निया हो फॉलीन क्लिक, यह उठीं किसा इस यह से अंदर चुका यहांस दिखाए, तो यह है जो है, तो यह जो है, वो शुकल secondo है, यह यह जो है, वो एक सिक्स्टी है और यहां तो यहां से यहां से जो आए वो 10 अंदर यह लिए और अब Z में हाइट में कितना और यहां पर यह करसर अब देखें प्लस Z लिखा हुआ है यहां पर चौह है बोच से अपने को चाहिए 60 तो यह चौह है वो इसका center आ गया और इसमें अब यहां पर चुआ है वो यहां तो आप slender बना सकते हैं slender बनाना चाहिए वो आप बना सकते हैं या फिर आप दो circles भी बना सकते हैं तो यहां पर चुआ है वो मैं इसके अंदर और यहां पर इस तरह से circle जाएगा तो आपका जो UCSF वो ऐसे होना चाहिए मतलब Z जो है वो इधर होना चाहिए तब जाके जो है वो बन पाएगा क्योंकि अपन जानते हैं कि जो भी चीज़ बनती है वो हमेशा X and Y plane में तो यहां पर चुआएगो इसके लिए पहले plane अपन चेंज करेंगे 70 जो है वो इसका डामेटर है आउटर का तो यहांपर चुआएगो 70 डामेटर तो डाय डाय कली देंटर और 70 और एक और से अपने करते हैं यहांपर 50 डामेटर का यहांपर इसको इसको एक्स्टूड कर लेता है और चुकि Z इधर अपने को उस साइट चेंगे तो अपन क्या करते हैं माइनस कितना 60 हो गया यह और इसको अब देखना चाहिए तो यहां पर चुआ है वो रियल स्ट्रिक मोड में अपने से देख सकते हैं और चुकि अपने दो सर्कल बनाया है और उन्हें एक्स्टूड किया है तो अपन बाहर मिल्स अगर मैं अंधर वाले को चुआ है वो सब सब्सक्राइक करना है और सब्सक्राइक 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 सब्सक्र कर दिया इसके इस पॉंट पर ये और इसके अंदर एक चीज है कि यहां पर चुआ है वो अगर कमाड लाइने आप टाइप करेंगे प्लान पी ले एन प्लान टाइप करेंगे आप दो बार एंटर करते हैं तो वो जो एक्स प्लेंड हो स्क्रीन के पारलर हो जाएगा और और जाहां यूसेज हैट किया है वो बहीं पे रहेगा बट इनके सेगर आप फ्रेंड करते तो यह जो है वो फ्रेंड तो हो जाता है तो इसलिए यहां पर चुआ है वो प्लान लिखा है जस्ट टू टाइम एंटर वो उसमें एक्स प्लेंड प्लेंड के पारलर कर दिया और अ अन्ड इसके अंदर यह वाला पार्ट सेट लाइन में हटालेता हूं क्यों आपको विताओंगा और इसके अंदर वो यहां पर मैं बाऊंटरी कमांड टू डी में आपने देखा होगा बाऊंटरी कमांड बीओ एंटर और यहां बाऊंटरी प्रेशन और इसमें चुआए तो पिक पॉइंट तो पिकर बनावा इस्पेक लिट किया और यहां पर जैसे इने क्लिक करना हूं तो आप देखें कि यहां पर जो आएगो क्लूज ही रहा में पॉला इंचा लगसे बाउटी जन्रेट हो गई है यह और यह काम करता है इसका यह वाला जो बाट है वो भी मैं अभी क्रियेट ही कर लेता हूं तक कि मुझे आके प्राव्ब्म ना आए तो यहां पर जो आएगो यहां से इधर 35 और यहां से भी यह 35 होगया 30 प्लस 5 35 तो 35 और 35 यह जो आएगो कितना होगया 70 70 माइनस 120 70 माइनस 120 बचा अपना 50 तो यहां से यहां तक जो डिस्टन्स है व सिन्हार्स 25 और यहां से इसका टेंड यह ले लिया और यहां वर विछ आपकर करते हैं पॉंटरी को लेतैं तो यह लिया और बांटरी पर मैंने क्लिक क्या और एको-पांटरी इसका benefit, boundary का मैं आपको बताता हूं, इसको मैंने थोड़ा सा rotate किया, और विट करके बनेखने हैं, और यह जो extra line से पने draw किया, इसके अपने को ज़रुवत नहीं है, मैं इसको slack करके जो आपको delete कर लेता हूं, और इसको आपको extrude करते हैं, पहले तो, यह मैंने extrude किया, और कहां तक, इधर, और कितना चाहिए, minus 60, मैंने किया, just enter, और नीचे बाला part आपको complete होगी, और यह जो आपको इसका thickness, सिर्फ 10 है, तो यहां से आपको 10, और मैं इसको extrude करता हूं, slack किया, just enter, और इधर जो आपको यह और इसको मिड में shift कर लेता है, तो यह तो एक काम और कर सकते हैं, कि यहां से मिड यह लिया, और मिड में shift करने के लिए, मिड लिया, और यहां से कितना 35, जो gap है, और मैं इसको लिया, यह सीधा मैं जो आपको move भी कर सकता है, distance देके, मैंने एक midpoint, वहां पर mid पे किया, और mid से इसके end पे, यह और यह तो extra line sound के अपने को जरुवत नहीं है, इनको आप वापस से raise भी कर सकते हैं, यह मैंने raise कर दिया, और अब इसको जो आए, वो मैं real stick mode में देखता हूँ, real stick mode में देखने के लिए यहां पर गया और यहां पर real stick, और आप देखेंगे, यह सबको अगर एक करना चाहे हैं, तो आप जाए यह modify, उसके अंदर solidating, और उसके अंदर union, slack first, second, third and fourth, इन सबको slack है, just enter, और अब अगर मैं से move कर दूँ, यह तो extra lines है, नहीं तो वापस से हटाई लेते हैं अपन, और यह चाहें वो अपना completely, 3D object, और आप देखेंगे कि यहा अपने create का लिया है, तो इस तरह से च्वाई उपन, कोई भी isometric object, या कोई भी plan, और अपको यह विलेवीशन आपको अपने आपको यह समझ में आया है, तो हमारे चानल को यह लाइक करें, शेर करें, इस वीडियो को शेर करें, और इस वीडियो को शेर करें, और अब इस व जो भी important videos, जो भी tips and tricks वगेरा जो हम देते रहे हैं, वो उसका notification आपको चाहिए, वो मिलता रहा है. Thank you guys.